नमस्कार, मैं हूं प्रखर प्रकाश मिश्रा, आप देख रहे हैं Cross Fire. Cross Fire में आज हमारे संग एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो इस देश की अर्थव्यवस्था को समझते हैं, साथ ही साथ बिहार की राजनीति को बखूबी जानते हैं। प्रधानमंत्री जब अटल बिहारी वाजपेयी हुआ करते थे, वो उनके सलाहकार रहे हैं और हाल ही में जनता दल यू को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए हैं। मैं बात कर रहा हूं नंद किशोर सिंह जी की, वो शख्स जिसे आप N.K Singh के नाम से जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि अर्थव्यवस्था के ऊपर ही सबसे ज्यादा इस टाइम जोर है और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा है कि एनडीए के मुकाबले यूपीए की आर्थिक दर बहुत बेहतर रही है।
जब मैनिफेस्टो कांग्रेस पार्टी का जारी हुआ, मैंने ये बयान सुना और मैं कुछ अचंभित हो गया ये सुन करके, क्योंकि अर्थशास्त्र होने के नाते कम से कम ये तो मुनासिब होता कि वो स्पष्ट कर देते कि जो यूपीए वन की आर्थिक जो विकास हुआ उस उपलब्धि के लिए एनडीए के समय जो जीडीपी की ग्रोथ हुई थी, एनडीए के समय जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना था, एनडीए के समय जो कुछ कठिन आर्थिक निर्णय लिए गए थे, उसका परिणाम हुआ, वो बीज उस समय बोए गए थे, उसका परिणाम हुआ कि यूपीए वन में जो आर्थिक विकास आया वो काफ़ी उत्साहजनक था और यूपीए वन ने जो बीज बोए उसका फल आप देखें यूपीए टू को मिला, जब आर्थिक विकास घटते घटते 8.7% से घटते घटते अभी जो वर्तमान आंकड़े हैं उसके अनुसार 5% से भी नीचे है।
अगर ये सच है, प्रधानमंत्री ने सीधे तौर पर कहा, मनमोहन सिंह का कहना है कि 10 साल में हमारी आर्थिक दर अगर एवरेज देखें तो 6% रही है, जबकि एनडीए की 5.5% रही है। वो कहते हैं यूपीए वन की पहले 5 साल की देखें तो 9.5% रही है, अब हम 7% के आसपास हैं, ये उन्होंने कहा।
कि किसी भी अर्थशास्त्र के लिए एक लीड्स एंड लैग्स होती है। आज जो मैं कदम उठाता हूँ उसका फल मुझे तुरंत कल नहीं मिलेगा। आज जो मैं कदम उठाता हूँ, कोई मैं नीतिगत कदम उठाता हूँ तो उसका फल कुछ दिन के बाद मिलेगा। मैं एक उदाहरण बता रहा हूँ। लोग डॉक्टर मनमोहन सिंह की बहुत तारीफ करते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने बहुत ठोस आर्थिक कदम उठाए, जो विकास के दर उन्नीस सौ इक्यानवे जब वित्त मंत्री वो थे और उन्नीस सौ छियानवे।
उस पाँच वर्षों में क्या वृद्धि, जो विकास का दर था, विकास का दर काफ़ी कम था, क्योंकि ज़रूर उसका लाभ बाद में आया। और एनडीए वन ने जो कदम उठाए उसका लाभ यूपीए वन को मिला। तो मेरे जानते आप एक मैकेनिकल कोरिलेशनशिप नहीं निकाल सकते हैं। आपको ये देखना चाहिए कि उस समय सही कदम उठाए गए कि नहीं। हाल में हालात क्या हैं, जो वर्तमान हालात है, वर्तमान हालात ये है, फिस्कल डेफिसिट हाईएस्ट है आज, करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत एक चिंता का प्रश्न है। जो हम लोगों की एंटाइटलमेंट ड्रिवन वेलफेयर स्कीम है वो भयानक है, क्योंकि जो उसका व्यय पड़ के ऊपर उसका वित्तीय बोझ पड़ेगा वो चिंताजनक है। परिस्थिति यह है कि चिदम्बरम साहब ने जो भी वर्तमान अंतरिम बजट दिया है, जो चार महीने के लिए उन्होंने अप्रोप्रिएशंस मांगे पार्लियामेंट से, उसमें जो उन्होंने व्यय है वो व्यय को घटा दिया है। करीब पचास हज़ार करोड़ ऐसा है जिसका बोझ पेट्रोलियम एंड ऑयल कंपनीज का अगले वित्त मंत्री के ऊपर छोड़ गए हैं। जो फूड सिक्योरिटी बिल है उसमें लगभग डेढ़ लाख करोड़ का बोझ हो सकता है आगे आने वाले दिनों में पड़े। उन्होंने नॉमिनल जीडीपी जिसे लोग कहते हैं उन्हें दिखाया है कि लगभग तेरह परसेंट की नॉमिनल जीडीपी होगी, और यद्यपि उनके कहते हुए इन्फ्लेशन कम हो गया है, अगर छः प्रतिशत इन्फ्लेशन होगा तो क्या उम्मीद कर रहे हैं कि अगले साल सात प्रतिशत की जीडीपी ग्रोथ होगी, और अगर नहीं होगी जिसका सीधा असर जो आने वाले राजस्व है उसके ऊपर पड़ेगा।
अगर सच्चाई ये है तो कैसे मैनिफेस्टो में कांग्रेस कहती है कि हम दोबारा आएंगे 2014 में अगर हम सत्ता का गठन करते हैं, लोकसभा में आते हैं, तो वो कहते हैं हम सभी झुग्गी झोपड़ियों को हटाकर नए मकान 2017 तक दे देंगे। ये कैसे होगा?
अरे आप जाने दीजिए, केवल यही थोड़े ही कह रहे हैं, झूठ का उसमें पुलिंदा भरा हुआ है। उन्होंने छह ऐसे मामले हैं जिसके ऊपर उन्होंने कहा है कि जिस तरह से उन्होंने राइट टू एजुकेशन कहा है, छह राइट्स वो कर रहे हैं, right to health, right to home state, right to social security, right to dignified life और राइट टू एंटरप्रेन्योरशिप। मैंने एक अधिकार हो जाएगा किसी को भी कि मैं एक रोजगार कर सकता हूं। बताइए इस सब चीज़ का आप वित्तीय जो इस इसको बोझ पड़ेगा इन सब चीज़ों के लिए, वो वर्णन उसका कोई उसमें जिक्र भी नहीं है कि कैसे करेंगे।
जिक्र नहीं है।
राइट टू हेल्थ, साहब अभी तो राइट टू एजुकेशन का जो आपने बिल बनाया है, लेकिन उसका नतीजा क्या है? आप एसर की रिपोर्ट देखें, एसर की रिपोर्ट के अनुसार जो पिछले साल की एसर की रिपोर्ट आई है उसमें ऐसा आया है कि लोग जो छः वर्षों तक या पाँच वर्षों तक जो क्लास फाइव या क्लास सिक्स कर लिया है वो क्लास टू का आंकड़ा नहीं कर सकता है।
तो इस राइट ऐसे राइट से क्या फ़ायदा? प्राइवेट स्कूल्स उनको जाना पड़ रहा है, आपकी पब्लिक स्कूल्स की हालत ठीक नहीं है। आप गारंटी कर रहे हैं वो right to right to food, आप राइट टू फ़ूड के कार्यान्वित के लिए उसमें कोई प्लान नहीं है।
यानी आप कह रहे हैं सीधे तौर पे कांग्रेस आँखों में धूल झोंक रही है और जो हालात पैदा हैं, आने वाली जनरेशन पढ़ी लिखी पैदा नहीं होगी। जो आप कह रहे हैं उनका जो वक्त आ रहा है, उन्हें जब माँ बाप ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं मिलेंगे तो बच्चे कैसे पढ़े लिखे होंगे?
आप सही कह रहे हैं। ये जो लोगों को आँखों में धूल झालने की बात है, ये हास्यप्रद बात है कि केवल राइट देने से वो जो लक्ष्य है, राइट आप दीजिए, फिर भी फेल भी करो फिर भी जाओ अगली क्लास में।
यानी फेल हो जाओ, फेल हो जाओ अगली क्लास में चले जाओ,
आप जो उन्होंने कहा कि कोई टेस्ट नहीं होगा, तो टेस्ट और नियंत्रण कुछ नहीं होगा, आप अगली क्लास में जा रहे हो, लेकिन ऐसे शिक्षा से क्या फ़ायदा, रोजगार उन्हें प्राप्त नहीं होगी।
यानी नाम की शिक्षा।
कहने के लिए हमने राइट टू एजुकेशन दे दिया है, उसी प्रकार हम राइट टू एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं। मनरेगा की स्कीम राइट टू एम्प्लॉयमेंट की स्कीम है। अब उसका नतीजा क्या हुआ है? नतीजा ये हुआ है कि गाँव में जो लोग काम करने की जिनमें शक्ति है वो भी काम नहीं कर पा रहे हैं। जो वेज रेट्स है वो इतने बढ़ गए हैं कि गाँव में भी लोगों को खेती करना मुश्किल हो गया है, क्योंकि लोग लेबर उपलब्धि नहीं है। और हिंदुस्तान की उससे ये नतीजा हुआ है कि लोग कहते हैं कि भारत में लेबर सप्लाई काफ़ी है और कंपेरेटिव लेबर सप्लाई है, हम लोगों को इसका ये लाभ है फैक्टर एंडाउमेंट्स का, लेकिन इसके कारण वेज रेट्स में इतनी वृद्धि आई है जिसको प्रोडक्टिविटी से कोई ताल्लुक नहीं है। वेजेस बढ़े, मैं इसके पक्ष में हूँ, लेकिन उस वेजेस का लेकिन प्रोडक्टिविटी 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 से उसका कोई तालमेल होना चाहिए, और प्रोडक्टिविटी से चूंकि तालमेल नहीं है, आपको मैं एक उदाहरण देता हूं कि हिंदुस्तान को एक नाज था कि रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री का हम हमारा हिंदुस्तान एक दृढ़ हमारा गढ़ है।
मेहनताना तो बढ़े लेकिन क्वालिटी वर्क।
क्या हुआ रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री की? रेडीमेड गारमेंट सब हट करके बांग्लादेश चली गई। जब चाइना में वेज रेट्स बढ़ने लगे तो लोगों ने सोचा कि ये करीब लगभग आप समझिए कि 6 लाख करोड़ से ज़्यादा चाइनीज़ ऐसे इंडस्ट्री थे जो ढूंढ रहे थे कि अपने को कहाँ हम फिर रीलोकेट करें। तो भारत एक स्वाभाविक रीलोकेशन का स्थान था, लेकिन वो भारत नहीं आए। वो जा रहे हैं वियतनाम, वो जा रहे हैं मलेशिया, वो जा रहे हैं इंडोनेशिया। और हिंदुस्तान इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि कह रहे हैं कि हिंदुस्तान एक अनकम्पिटिटिव इकोनॉमी हो गई है, हिंदुस्तान में मैन्युफैक्चरिंग का स्कोप नहीं है। ये दुर्भाग्यवश यूपीए वन और यूपीए टू ने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में पिछले दो वर्षों में शून्य वृद्धि है।
पिछले दस वर्षों के लोग कह रहे हैं कि it has been an era of jobless growth.
आपने कहा जॉबलेस ग्रोथ, आपने कहा कि ऐसी तरक्की जिसमें हाथ को रोजगार नहीं है, लेकिन नरेंद्र मोदी ऐसा क्या कर देंगे कि सबके पास ये चीजें आ जाएंगी और पूरी दुनिया, ग्लोबलाइजेशन है, पूरी दुनिया भारत पर यकीन कैसे करेगी? ऐसा उनके पास क्या जादू की छड़ी होगी?
जादू की छड़ी नहीं है, लेकिन ज़रूर उनके पास निश्चित विचार हैं जिसके आधार पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, जिसके माध्यम से एक रोज़गार का सृजन हो सकता है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए निश्चित प्लान है। मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना एक उस नरेंद्र मोदी जी की एक प्राथमिकता है। उन्होंने करके दिखाया है कि मैन्युफैक्चरिंग ये नहीं कि केवल मैन्युफैक्चरिंग हो, एक बैलेंस्ड ग्रोथ और इंक्लूसिव ग्रोथ का ढांचा। लोग उनके ऊपर लांछन डाल रहे हैं कि वो केवल एक कैपिटलिस्ट लेड मॉडल है, ऐसी बात नहीं है।
आ, आप ये कैसे सिद्ध करेंगे कि ये पूंजीवाद नहीं है? क्योंकि उनके ऊपर केजरीवाल के आरोप हैं और लोगों के आरोप हैं कि वो सीधे तौर पर अंबानी ब्रदर्स का फायदा करते हैं, खासकर मुकेश अंबानी का, वो अडानी का फायदा करते हैं, वो जानबूझ के रतन टाटा को किसानों की ज़मीनें बहुत कम कौड़ियों के दाम में दे देते हैं।
आप केजरीवाल जी का आप स्वयं बयान अगर सुने तो वो ये भी कहे हैं फिक्की में और सीआईआई को संबोधित करते हुए कि वे पूंजीवाद के खिलाफ नहीं हैं। पूंजीवाद एक प्रोडक्टिव एफिशिएंसी का एक माध्यम है। उन्होंने पूंजीवाद की आवश्यकता को स्वीकार किया है। वो क्रोनी कैपिटलिज्म के खिलाफ है। पूंजीवाद की जो इसका सृजन हुआ, जिसे लोग प्रोडक्टिव फैक्टर एफिशिएंसी मानते हैं, और जिसके आधार पर कंपटीशन के माध्यम से एक बढ़ोतरी होती है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, वो एक रोज़गार प्राप्ति के लिए आवश्यक है। और आगे आने वाले दिनों में जो चुनौतियां नए सरकार के लिए हैं, जिसका उल्लेख कि मैं कई जगहों पे किया है, वो यह है कि जो नीति, आर्थिक नीति यूपीए वन और यूपीए टू अपनाई है, उसके ऊपर पुनः विचार करना पड़ेगा।
पूंजीवाद आता है, साथ में भ्रष्टाचार आता है। आप कह रहे हैं हम भ्रष्टाचार को रोकेंगे, विकास करेंगे। प्रधानमंत्री सोनिया गांधी, राहुल गांधी ने कहा है कि हमारी नीयत साफ है, हमने नए कानून पारित किए हैं, हमें और मौका मिलेगा तो हम भ्रष्टाचार को खत्म कर देंगे। इस भ्रष्टाचार को आप लोग कैसे खत्म करेंगे?
पूंजीवाद से भ्रष्टाचार सीधे हो जाए यह को आवश्यक नहीं है। जब लोगों का भरोसा हट जाए, जब इंस्टीट्यूशंस अपना काम सही तरह से नहीं कर रहे हैं, तो भ्रष्टाचार उससे उत्पन्न होता है। भ्रष्टाचार उत्पन्न होता है वीक पॉलिटिकल लीडरशिप से। अगर बड़े-बड़े राजनीतिक नेताओं के ऊपर भ्रष्टाचार का लांछन हो और भ्रष्टाचार कई हद तक सिद्ध हो जाए, क्योंकि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के माध्यम और उस इन्वेस्टिगेशन के पश्चात उन्हें जेल जाने की नौबत हो, तो मेरे जानते जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है लोगों का भरोसा, कॉन्फिडेंस, ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशंस जो इस काम के लिए हैं, वो इंस्टीट्यूशंस अपना काम ऑटोनमस रूप से इंडिपेंडेंटली वो कर सके।
ये गारंटी देगा कौन?
ये गारंटी लीडरशिप दे सकती है। लाह राह लीडरशिप को दिखाना है और ये जो वर्तमान स्थिति आई है वो एक लीडरशिप की फेलियर है, ये एक क्रेडिबिलिटी की फेलियर है।
सीधे तौर पर N.K Singh का कहना है कि लोकतंत्र को चलाना हो या घर को चलाना हो, भरोसा सबसे ज्यादा जरूरी है। जानेंगे ब्रेक के बाद N.K Singh से कि उनका भरोसा जेडीयू से क्यों टूटा और उन्हें बीजेपी में भरोसा कहां से दिखाई पड़ रहा है इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Cross Fire और मेरे साथ मौजूद हैं N.K Singh जी। क्या वजह थी, आपने किताब पूरी लिखी है नया बिहार, डेवलपमेंट का बिहार, इसके बावजूद आपने नीतीश के संग तमाम सेमिनार्स में, प्रोग्राम्स में साझा किया मंच, मैंने आपके लेक्चर सुने हैं, ऐसा क्या हुआ कि आपने उन्हें छोड़ दिया?
सर्वप्रथम ये बात है कि कुछ लोगों में ऐसा विश्वास है कि पुणे मुझे राज्यसभा के लिए रीनॉमिनेट मेरे पार्टी द्वारा नहीं किया गया, इस कारण मैं पार्टी को मैंने छोड़ दिया रोष दिखा करके। यह बात सही है कि जो नीतीश जी ने मुझे मौका दिया था राज्यसभा में, मैं उनके लिए मैं उनका बहुत आभारी हूँ। मेरे लिए कुछ निराशा कि उन्होंने मुझे रीनॉमिनेट नहीं किया और रीनॉमिनेशन के अलावा जिस रूप से ये निर्णय लिए गए बिना पूर्व विचार विमर्श के, वह दुखदायक था। लेकिन यह तो जनवरी की बात है, मैं तो जनता दल यूनाइटेड को छोड़ा हूँ पिछले सप्ताह, जनवरी में नहीं छोड़ा हूँ। वो उसका कारण, मुख्य कारण यह है कि जब से भाजपा से जनता दल यूनाइटेड का संबंध टूट गया सत्रह जून, जहाँ तक मुझे स्मरण है पिछले वर्ष, तब से एक जो मैं देख रहा हूँ बहुत भारी परिवर्तन आया है। जनता दल यूनाइटेड और नीतीश जी की राजनीतिक जो उनकी लीडरशिप है, उसका एक यूनिक पॉइंट ये था कि बिहार के विकास के लिए और बिहार का को एक विकसित राज बनाने के लिए एक जो परिश्रम था, उस परिश्रम के हम एक छोटे से अंग थे। लेकिन जून के बाद जो दृष्टिकोण में एक परिवर्तन आया, वह विकास से हटकर एक सर्वाइवल का परिवर्तन आया कि हम, हमारी सरकार बिहार में बनी रहे।
राजनाथ सिंह को क्या दिख गया आपके अंदर, राज, और आपको राजनाथ सिंह में क्या दिख गया?
मैं अभी मैं आ रहा हूँ उस प्रश्न पे। तो जब मैंने देखा कि इसका अब लगभग इस, इसका आगे जेडीयू में रहने से कोई न जेडीयू को लाभ है, मुझे तो लाभ नहीं दिख रहा था, क्योंकि अगर विकास से रुचि हट गई तो मैं रह कर के, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि मैं समझ रहा था कि किन्हीं को, दोनों में से किन्हीं को लाभ नहीं है, तो मैंने इस्तीफा दे दिया। मैं देखता हूं कि जो वर्तमान आर्थिक स्थिति है हिंदुस्तान की, जो वर्तमान राजनीतिक स्थिति है हिंदुस्तान को, आर्थिक विकास को पुनः जागृत करने के लिए आवश्यक है कि एक स्ट्रॉन्ग स्टेबल गवर्नमेंट हो। पूंजी निवेशकों को पूंजी निवेश करने का उत्साहन तभी हो सकता है जब उन्हें देखे कि केंद्र में एक भरोसेमंद का सरकार, एक स्टेबल सरकार, एक स्ट्रॉन्ग सरकार और एक डिसाइसिव और क्रेडिबल लीडरशिप हो। और मैंने देखा कि ये सब गुण वर्तमान भारतीय जनता पार्टी में हासिल है और इसी को देख करके मैं उत्साहित हुआ बीजेपी की तरफ।
आप आ गए बीजेपी की तरफ, लेकिन लोक जनशक्ति पार्टी ने भी हाथ मिला लिया, आपने भी हाथ मिला लिया। लालमुनि चौबे नाराज हो जाते हैं, गिरिराज सिंह नाराज हो जाते हैं, और ऐसी स्थिति में अब आप लोगों के आने से कितनी भरपाई बीजेपी की होगी? बीजेपी का घर नहीं संभल रहा है, बुजुर्ग नेता नाराज हैं।
देखिए, आप ज़रूर देखे होंगे कल राजनाथ जी का एक इंटरव्यू जो उन्होंने एक दूसरे सिस्टर चैनल में दिया था, उन्होंने उत्तर दिया कि ये सब एक ट्रांजिशनल प्रॉब्लम्स हैं, transitional problems of maybe a change.
आप संक्रमण काल की बात कर रहे हैं, आप संक्रमण काल की बात कर रहे हैं।
Change
संक्रमण काल में ये दिक्कतें आती हैं, लेकिन आने वाला सवेरा बेहतर होगा इसकी गारंटी नहीं मिल रही है। अगर जसवंत सिंह निर्दलीय लड़ रहे हैं, कैसे आप कह सकते हैं? लालमुनि चौबे निर्दलीय लड़ रहे हैं, कैसे आप कह सकते हैं? आपसे घर नहीं संभल रहा है।
उनका प्रयास अध्यक्ष में ये रहा कि कंसेंसस के द्वारा वो कोई निर्णय लें। कभी-कभी उस कंसेंसस बनाने में दिक्कत होती है, कभी-कभी कंसेंसस बन सकता है, लेकिन ये जो बिग पिक्चर है उससे आप ना हटें। एक लालमुनि चौबे के नाराज़गी से, एक जसवंत सिंह जी के नाराज़गी से इतने बड़े पार्टी में आप ये मन भूलें कि जो ओवरऑल ब्रॉड विज़न है उस पार्टी का, a vision of a strong and stable India, वो विज़न ज्यों के त्यों रहती है।
कि जो आप कह रहे हैं ये सच हो जाएगा, तो इसमें मुरली मनोहर जोशी की जगह कहाँ है, कलराज मिश्रा की जगह कहाँ है, सुषमा स्वराज बार बार ट्वीट कर रही हैं, लाल कृष्ण आडवाणी तमाम जगहों पे रो चुके हैं आंसुओं से, अब द्रवित हैं। ऐसी स्थिति में आप कहाँ पा रहे हैं?
नहीं, मैं तो देख रहा हूं कि जो ओवरऑल इनकी स्ट्रेटजी है और आउटकम है, इसमें इससे बहुत बड़ा परिवर्तन पड़ने को नहीं है। अगर ये एक इंटरनल कैथार्सिस है पार्टी की, ये एक इंटरनल कैथारसिस की एक का समन्वय मेरे जानते जो कल राजनाथ जी ने खुलासा इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा कि ये सब समस्याएँ हैं, लेकिन इसके अलावा भी हम वो, मुझे ऐसा उन्होंने भरोसा उस इंटरव्यू से हुआ कि आगे आने वाले दिनों में इन सब चीज़ों का एक अच्छा निष्कर्ष निकलेगा।
रामकृपाल आ गए, आप आ गए। अब आप लोग बिहार में कितनी सीटें देख रहे हैं? क्योंकि बत्तीस आप लाए थे जब एनडीए के साथ थे, चालीस में से। अब सात आपने दे दी हैं रामविलास पासवान को, आप कितनी उम्मीद कर रहे हैं लाने की?
सात हम लोगों ने दिया रामविलास जी को, दो हम लोगों ने दिया है और आ, सब मिलाकर के हम लोगों ने तीन तीन सीट, एक उन्होंने कुशवाहा जी आए थे तो तीन उनको और सात रामविलास जी को, तो आप चालीस में से
दस कहीं।
तो आप तीस सीट पे आइए। निश्चित रूप से हमारा विश्वास है कि इसमें से पच्चीस सीट, पच्चीस से सत्ताईस सीट हम लोग जीतने की स्थिति में हैं।
और फिर लालू प्रसाद यादव क्या करेंगे? नीतीश कुमार कह रहे हैं हमने विकास किया है, और वो कह रहे हैं कि आप सब के सब सिर्फ सांप्रदायिकता की राजनीति करते हैं, ध्रुवीकरण की राजनीति करते हैं। मुसलमान वहाँ पे है, यादव वहाँ पे है, उसको आप नहीं देख पा रहे हैं।
आप सब कुछ देखिए, जो वर्तमान माहौल है एक निराशा का माहौल है। भारत की जो आर्थिक माहौल है एक निराशा का माहौल है, राजनीतिक माहौल है निराशा का माहौल है। एक आम लोगों में ऐसी धारणा है कि हम ऐसे सेंट्रल गवर्नमेंट, ऐसे केंद्रीय सर, सरकार को मैं चाहता हूं जिसे विकास की जो प्रगति थी, जिस सीमा पे थे, वो वापस हो जाए। लोगों में ऐसा जागृति है कि स्ट्रॉन्ग एंड स्टेबल गवर्नमेंट जो वर्तमान स्थिति में केवल बीजेपी के अलावा बनाने में और कोई सक्षम नहीं है।
सत्रह परसेंट मुसलमान हैं आपके यहाँ, तेरह सीटों के ऊपर चवालीस परसेंट उनकी आबादी है और वो महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आप कह रहे हैं कि हम सैंतीस सीटें जीतेंगे, दस आपने इधर दे रखी हैं, तीस इधर दे रखी हैं। अब वो दावा कर रहे हैं कि हम दस लाएंगे, सत्ताईस आप लाने की बात कर रहे हैं।
खैर, ज़्यादा देर इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। आ, मई का निष्कर्ष तो निकल ही जाएगा और ये इंटरव्यू भी रहेगी। हम लोग देखेंगे कि कहाँ तक जो हमने I stuck my neck out in giving a figure, हम कहाँ तक सही, कहाँ तक।
आप आप इकोनॉमी को दलितों को, महादलितों की बात बार बार हो रही है, ये पचास परसेंट है। आप अर्थशास्त्री हैं, उनके हक को आप कैसे देखते हैं बिहार के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर, और आने से खास तौर पर चिराग पासवान जैसा युवा नेता आपके पास आ रहा है, रामविलास पासवान जिनको ऊपर आरोप है अवसरवाद का, इन लोगों के आने से वोट आपसे जुड़ेगा?
निश्चित रूप से जो बीजेपी की विकास की जो स्ट्रेटजी है वह एक इंक्लूसिव स्ट्रेटजी है। रामविलास जी जो आए हैं वो इस इंक्लूसिव स्ट्रेटजी को देख करके आए हैं। ये जो एक रेनबो कोलिशन है वो उसके एक मुख्य अंग बने हैं और जो नरेंद्र मोदी जी का प्रभाव है उनको कि वो he is not coming from an elite community. तो जो आप देखिए जो समन्वय बन रहा है, विकास और वोट की दोनों कोलेशन आप बन रहे हैं। पिछले बार जो आप पिछले दो बार में नीतीश जी जो जीते हैं वो क्या है? वो एक समन्वय है। यही स्ट्रेटजी बीजेपी के ज़्यादा खूबसूरत तरह से वर्तमान जो बीजेपी है उसने प्रेजेंट की है और लोग ऐसा आशा करते हैं कि आने वाले दिनों में लोग बीजेपी की सरकार को दिल्ली में लाएंगे।
लेकिन कहा जाता है नरेंद्र मोदी के संग तानाशाही दिखाई पड़ती है। नरेंद्र मोदी एक ऐसा चेहरा है जो सबको साथ लेके नहीं चल सकते। आप अटल बिहारी वाजपेयी के सलाहकार रहे हैं। अटल जी जैसे कौन से गुण हैं उनके अंदर जो आपको लगता है कि वो देश में बेहतर कर?
अटल जी और उनमें एक बहुत बड़ा जो सिमिलैरिटी है आ, वो एक डिसाइसिवनेस का है। डिसाइसिवनेस के विभिन्न रूप होते हैं। अटल जी भी बहुत डिसाइसिव थे, उनका डिसाइसिवनेस का रूप और था। नरेंद्र मोदी जी भी बहुत डिसाइसिव हैं और अभी भारत को डिसाइसिव लीडर की आवश्यकता है और ये एक बहुत बड़ा सिमिलैरिटी दोनों में मैं पाता हूँ।
कोई एग्जाम्पल आपको याद आता है मसलन ऐसा?
एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल मैं अटल जी का बता रहा हूँ। मैं उनके साथ बैठा हुआ था, न्यूयॉर्क था, न्यूयॉर्क में बैठे थे। उनको अगले दिन एक भाषण देना था। भाषण के दौरान हमने भाषण कुछ मैं भाषण का खाका बना के ले गया था। तो उन्होंने पूछा कि इसमें कोई नई चीज़ है? क्या कि साहब नई चीज़, क्या फ़ायदा फिर कि नई चीज़, कुछ सोचिए, ऐसा सोचिए जिससे कि कुछ फ़र्क पड़ सके। साहब शाम का समय था, रामविलास पासवान उस समय टेलीकॉम के मिनिस्टर थे अटल जी के, शायद आपको स्मरण होगा। और न्यूयॉर्क से अटल जी के आदेश के पश्चात उनको टेलीफोन किया कि साहब टेलीकॉम सेक्टर को पूर्ण रूप से हम लोग डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम टेलीकॉम को खोलना चाहते हैं, तो आपको कोई आपत्ति है क्या? सोच करके बताया, कंसल्ट करके बताया कुछ देर में रामविलास जी की कोई आपत्ति नहीं है। और अटल जी को जब ये कन्वे हुआ तो उन्होंने कहा कि इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? कि साहब प्रभाव पड़ेगा, कंपटीशन बढ़ेगी टेलीकॉम क्षेत्र में, दाम जो है वॉइस और डेटा टेलीफोनी के गिरेगी। पूछा आम आदमी को फ़ायदा होगा? हाँ करो। या जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी जिसके बारे में लोग इतनी चर्चा कर रहे हैं, अटल जी इसी दौरान उन्होंने कहा कि एक बहुत बड़ा कोई योजना सोचिए, और हम लोगों ने सोच करके उनके समक्ष भेजा north south east west highway, और उन्होंने निर्णय किया, निर्णय ही नहीं किया, उन्होंने कहा कि भाई इसको इम्प्लीमेंट करवा दो। उसके कई अनकन्वेंशनल डिसीशंस हुए। मुझे स्मरण है कि मैंने वित्त सचिव को बुला करके आग्रह किया कि एक नॉन लैप्सेबल फंड क्रिएट किया जाए। उन्होंने उसको एकदम स्वीकृति दी, आगे बढ़े। ये एक डिसाइसिव लीडरशिप का।
लेकिन इसी पे कहा, सीधे तौर पर मनमोहन सिंह ने कहा कि एनडीए से ज्यादा सड़क निर्माण हमने किया, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना शुरू की होगी वाजपेयी जी ने, लेकिन उनसे ज्यादा सड़क हमने बना के दी है।
ये हास्यप्रद मनमोहन सिंह जी का यह दावा है। आप केवल कितने वर्ष थे और कितने किलोमीटर उन्होंने किया है, दोनों को भाग करके देख लें कि ये बात में कितना तत्व है। मेरे जानते सच्चाई यह है कि रोड की जो योजनाएँ हैं इनकी, भले ही इन्हें स्वीकृति दे दी हो, लेकिन ज़मीन पे कार्यान्वित नहीं हो रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं दिए जा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स में ट्रांसपेरेंसी नहीं बहुत हद तक है। इस कारण ये सब प्रोजेक्ट्स जो हैं, योजनाएँ फंसे हुए हैं।
आपको इतना यकीन है नरेंद्र मोदी और राजनाथ के कॉम्बिनेशन पे, आप कह रहे हैं एक्सक्लूसिव ग्रोथ की बात, इंक्लूसिव ग्रोथ कर लीजिए, मैं इंक्लूसिव मानता हूं, एक्सक्लूसिव मैंने इसलिए कहा जो अलग होगी यूपीए से, यूपीए से आप अलग की बात करते हैं।
इंक्लूसिव ग्रोथ की।
ऐसी स्थिति में अगर लहर उनकी है तो राजनाथ सुरक्षित सीट ढूंढते हैं लखनऊ की, और दो सीटों से क्यों लड़ने चले जाते हैं नरेंद्र मोदी? वो वाराणसी से भी लड़ रहे हैं और गुजरात में भी उन्हें वडोदरा की सीट अच्छी लग रही है।
वो इस कारण थोड़े ही लड़ रहे हैं कि कहीं से हार की उन्हें डर है, वो इस कारण लड़ रही है क्योंकि उसका एक सिग्नलिंग इफेक्ट होता है। जो कई सीट से लोग लड़ते हैं वो केवल हार जीत ही उनका मकसद नहीं होता है, वो होता है कि उसका एक सिग्नल इफेक्ट पड़ता है। वो वाराणसी से लड़ रहे हैं कि पूरे उस बेल्ट में उसका सिग्नल पड़ेगा। वडोदरा से लड़ रहे हैं क्योंकि गुजरात में है, गुजरात को छोड़ना नहीं चाहते थे। कारण यह है कि जब एक नेता इलेक्शन लड़ता है तो उससे एक सिग्नलिंग इफेक्ट भी जाती है और जिससे मेरे जानते जो वेव है उसका एक मल्टीप्लायर इफेक्ट बनता है।
N.K Singh जी का कहना है कि कांग्रेस झूठे वादे कर रही है, जबकि सीधे तौर पर राहुल गांधी ने कहा है कि बीजेपी का गुब्बारा वैसे ही फटेगा जैसे 2004 और 2009 में फटा था। नरेंद्र मोदी कभी भी इस देश को नहीं संभाल पाएंगे। अब देखते हैं जनता किसको अपने सर माथे पर बैठाती है, लेकिन इतना तय है कि आने वाले टाइम में जब सोलहवीं लोकसभा के लिए परिणाम आ रहे होंगे वोट के बाद, उसके बाद देश एक नया सवेरा देखेगा। इस उम्मीद को हम मान के चल रहे हैं। अब देखते हैं भविष्य में क्या दिखाता है। N.K Singh जी, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें Sadhna News के साथ। फिलहाल प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत।